तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि किस तरीका से मैंने CA अपना regular college के साथ मैनेज किया था। Regular college मतलब Shri Ram college of commerce Delhi university, और क्या स्ट्रैटेजी था और किस तरीका से आप लोग ये स्ट्रैटेजी फॉलो करके इंप्लीमेंट करके CA जर्नी को फुलफिल कर पाएंगे and clear your exams as well. तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, और बहुत सारे एस्पेक्ट्स भी मैं अपना बताऊंगा कि कैसे मैंने बोथ ग्रुप दिया था CA इंटर का, या फिर अलग-अलग दिया था, या फिर मेरा क्या स्ट्रैटेजी था, किस तरीके से मैंने पढ़ाई किया था, coaching सेंटर्स क्या था। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और अगर आप नए आए हैं चैनल में तो चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत सारे एजुकेशन कॉन्टेंट डालता हूँ, तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कोई भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करके मुझसे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम में फॉलो कर लें यार, मैं बहुत सारे चीज़ इंस्टाग्राम में डालता हूँ, तो आप लोग उससे इंस्पायर जरूर होंगे। तो मुझे इंस्टाग्राम फॉलो कर लीजिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलो यार, लाइक तो मैंडेटरी है, इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलती है आपके लिए वीडियो बनाने के लिए। So CA journey with regular college कैसे होगा? फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत सारे बैकग्राउंड्स इसमें मौजूद होता है जब आप लोग CA स्टार्ट करते हैं regular colleges, जैसे कि मेरे साथ भी था। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने जो कोर्स सेलेक्ट किया, कोर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इन regular college. मैंने जो कोर्स किया था इन SRCC वो था B.Com honours. अब देखो यार, B.Com honours मैं बहुत ज़्यादा वीडियो बना चुका हूँ अपना चैनल में, जहाँ पे मैं बताया हूँ कि जो कोर्स है, जो सिलेबस है B.Com honours का, वो सिमिलर है CA करिकुलम का। इसीलिए यहाँ पे बहुत सारे सब्जेक्ट्स जो है वो सिमिलर होता है, जैसे कि टैक्सेशन हो गया, अकाउंट्स हो गया, इनकम टैक्स एंड जीएसटी है, एंड फिर कंपनीज लॉ है। तो ये सब क्या होता है ना, मुझे ज़्यादा डबल मेहनत करने का जरूरत नहीं पड़ता है। जो SRCC टीचर्स मुझे पढ़ा रहे हैं वही CA का एग्जाम में भी आएगा। तो इससे क्या होता है, मुझे अगर मैं CA में पढ़ रहा हूँ, coaching में पढ़ रहा हूँ, या फिर मुझे यूट्यूब पे पढ़ रहा हूँ, तो मेरा एक रिवीजन हो जाएगा। इससे क्या होता है, मुझे हेल्प मिल जाएगा एंड एग्जाम में मुझे डबल मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो इसीलिए जब आप कोर्स सेलेक्ट करते हैं तो कोर्स बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। अगर आप बीबीए भी कर रहे हैं तो उतना ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा या फिर रिलेटेड कोर्सेज, तो इसीलिए आपका कोर्स बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। फिर आता है सब्जेक्ट, देखो सब्जेक्ट चूज़ करना होता है हम लोग का थ्रू आउट द सेमेस्टर्स, इसीलिए मैं वो सब्जेक्ट चूज करता हूँ जो ज़्यादा सिमिलर होता है CA जर्नी का। अब बहुत सारे अगर आप कोर्स ही डिफरेंट लिए तो फिर ये आपको हेल्प नहीं कर पाएगा। इसी तरीका से मुझे ये हेल्प किया था, क्योंकि मैंने पहले ही चूज़ किया था मुझे CA करना है, तो मेरा कोर्स भी B.Com honours उसी से रिलेटेड होना चाहिए। फिर आता है देखो यार अटेंडेंस का इशू, जो 75% SRCC मांगता है। अब यहाँ पे मुझे कॉम्प्रोमाइज़ थोड़ा सा करना पड़ता है, क्योंकि मैं ज़्यादा ज़्यादातर 70, 72, 75 ऐसे टच कर लेता हूँ, लेकिन उतना भी ज़्यादा मांग नहीं पाता हूँ। मेरे पास एक बार भी नोटिस अभी तक आया नहीं है कि मैंने कम अटेंडेंस दिया है। तो ये एक बैलेंस था मेरा। और इससे क्या होता है ना कि आप लोग आ, मतलब कि ना जब लेक्चर्स आप अटेंड करते हैं ना, मैं इतना कॉन्सेंट्रेट से लेक्चर अटेंड करता हूँ कि मुझे घर जाके उसे फिर से थोड़ा सा रिविजन करने से वो मेरा माइंड में बैठ जाता है। तो इससे क्या होता है कि college जो है आपको जाना ज़रूरी है।
आप लोग ऐसा मत छोड़ दीजिएगा कि college को भाई college जाने की ज़रूरत नहीं है, अपना CA पढ़ रहा हो, फिर आप college का आपका जो सी जी पी आई रहेगा ना वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। मेरा सी जी पी आई बहुत अच्छा था। था देखो यार एग्जाम्स, एग्जाम्स होता है ना, बहुत सारे एग्जाम्स ऐसे होते हैं जो ओवरलैप हो जाता है। SRCC का ऐसा बहुत सारे ऐसा एग्जाम्स भी मैंने दिए कि सुबह मैं जा रहा हूँ इंटरनल देके और उसके बाद मेरा एग्जाम है CA का। ऐसा बहुत बार हुआ है मेरे साथ। CA foundation में मेरा हुआ है कि जब मैं इंटरनल दिया हूँ सुबह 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 आठ बजे जाके मैं इंटरनल दिया हूँ और उसके बाद तुरंत मैं थोड़ा सा ब्रेकफास्ट करके निकल गया हूँ अपना फाउंडेशन एग्जाम देने के लिए। ऐसा भी होता है। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये भी है, अगर आपका college का, college का सेमेस्टर एग्जाम और CA exam ओवरलैप करता है, प्लीज़ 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 आप लोग को कोई डर रहने के CA छोड़ दीजिएगा। मैं यहाँ पे आप लोगों को सिंपली मना करता हूँ CA के लिए यहाँ पे मत जाइएगा, college के जाइएगा, सेमेस्टर एग्जाम अपना संभालो। B.Com का जो आपका डिग्री रहेगा वो पूरा साल साल रहेगा। अगर आप इसमें छः मंथ डिले भी कर देते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर आप बोथ ग्रुप करके क्लियर करके बैठ जाएंगे ना college में, आप Articleship चालू नहीं कर पाएंगे अनलेस एंड अनटिल आपका Graduation कंप्लीट हो जाए, क्योंकि वो रूल्स है भाई। तो इसीलिए अगर आपका छः मंथ चल भी जाता है ना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अगले अटेम्प्ट दे दीजिएगा यार। आप देखो बहुत लोग ना एकदम हार्ड कोर CA करना चाहते हैं, मतलब कि CA के अलावा उनको कुछ नहीं दिखता, तो फिर वो आ जाते हैं this is your choice and this is completely fine, क्योंकि, अ, बहुत बिग फोर्स जो होता है वो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही मांगते हैं, तो इसीलिए आप लोग देख सकते हैं। बट ये आपका चॉइस है, एग्जाम्स अगर ओवरलैप कर रहा है तो आपको किसका करना है, क्योंकि college बहुत ज़्यादा दिक्कत करेगा अगर आप सेमेस्टर एग्जाम्स छोड़ते हैं तो, ये सब college को पता है। तो इसीलिए मैं हमेशा CA को ही थोड़ा सा रखता था साइड में, अगर मैं थोड़ा सा एग्जाम देता था अगर ये ओवरलैप हुआ है, बट ऐसा तो ओवरलैप मेरे साथ हुआ नहीं आज तक, लेकिन अगर होता है तो फिर आप कर सकते हैं। मैं ऐसा भी दिया हूँ कि मैं सुबह सुबह एग्जाम दिया हूँ, जब मेरा कोविड का चला था एग्जाम का एक सेमेस्टर में, मैं टू दो बजे से एग्जाम है, दो बजे मेरा एक सबमिट किया हूँ पेपर को, और उसी समय रश किया हूँ, मैं आधा घंटा एग्जाम CA का लेट भी आया हूँ, ऐसा भी हुआ है मेरे साथ, और वो अटेम्प्ट क्लियर कर लिया था मैं, चिंता मत करना, ठीक है मेरा। फिर आता है आपका डिसिप्लिन। देखो यार, जब तक आप अपने लाइफ में डिसिप्लिन ला पाएंगे ना, आप दोनों हैंडल प्रेशर नहीं कर पाएंगे। ये सिंपल सा लॉजिक है कि आपको डिसिप्लिन लेना ही रहना है, और डिसिप्लिन लेने के लिए आपको क्या करना है, आप लोगों को रेगुलर टेस्ट भी देना है। टेस्ट, इससे क्या होता है कि आप लोग अपने आप को इवैल्यूएट कर पाएंगे। अब देखो यार, यहाँ पे बहुत सारे CA एस्पिरेंट्स ये वीडियो देख रहे होंगे, या फिर कोई उनका कॉलीग कलीग या फिर उनका कलीग होगा, या फिर कोई जूनियर होगा जो CA करने का जर्नी सोच रहे होंगे। अब यहाँ पे coaching का भी बहुत ज़्यादा दिक्कत आता है। मैंने सिंपली अभी तक कोई भी coaching नहीं लिया है, CA इंटर भी क्लियर कर चुका हूँ मैं, CA इंटर मेरा क्लियर हो चुका है और अभी तक मैंने कोई coaching नहीं लिया। लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा coaching का रश है क्योंकि बहुत ज़्यादा हैंडल नहीं कर पाते बहुत लोग प्रेशर, तो coaching लेना चाहते हैं। और अभी के लिए आप देखो यार, एजुकेशन का नाम सुनते ही आपको एक सिनोनिम ज़रूर आएगा, and that is physics wallah, led by Alakh Pandey sir. अब देखो यार, CA फिजिक्स वाला ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स को कवर कर चुके हैं, जैसे कि JEE, NEET and etcetera etcetera.
अब वो लाए हैं CA wallah। अब यहाँ पे आपको CA जर्नी में फिजिक्स वाला आपको हेल्प करेगा या at a very concessional rate, मतलब कि आप बहुत कम प्राइस में आपको बहुत ज़्यादा आउटपुट मिलने वाला है, टॉप फैकल्टीज यहाँ पे आपको मिल जाएगा एंड that is CA wallah के अंदर। और यहाँ पे अभी CA foundation का BATCH चालू हो चुका है, संपूर्ण batch at a concessional discount rate, इतना कम प्राइस में 3499 में चारों सब्जेक्ट पढ़ा दिए आपको। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा, टेस्ट सीरीज यहाँ पे लॉन्च है जहाँ पे आप रेगुलर टेस्ट दे सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि आपको टेस्ट देना है तो टेस्ट आप लोग यहाँ पे दे सकते हैं, पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा, हर एक क्लास का आपको नोट्स मिल जाएगा जो जो क्लास दिएगा और आपको डाउट भी क्लियर कराएगा। तो यहाँ पे 3499 में संपूर्ण BATCH अवेलेबल है, सेकंड जनवरी से चालू हो चुका है। तो आपको क्या करना है, एनरोल कराना है यहाँ पे। साथ ही साथ मेरा जो कूपन कोड है UJ250, UJ250, इसे यूज करेगा एट इंस्टेंट डिस्काउंट आपको टू फिफ्टी रुपीज का मिल जाएगा। आप लोगों को क्या करना है, अगर BATCH का ज़्यादा डिटेल्स चाहिए तो लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन पर रख दिया है, कूपन कोड भी मैंने लिख के रख दिया है, सिंपली आपको क्लिक करके परचेस करना है और कूपन कोड अप्लाई भी करना है। फिर आता है आपका फ्री टाइम। देखो यार ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फ्री टाइम आप कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं, चाहे देखिए मेट्रो में अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर बस में ट्रैवल कर रहे हैं या फिर आप लोग कहीं और जा रहे हैं या फिर आपका संडे है, तो आप लोग किस तरीक़ा से उसे करते हैं, किस तरीक़े से रिवाइज करते हैं, किस तरीके से यूटिलाइज करते हैं। मैंने फ्री टाइम का देखो यार मेरे पास भी ट्वेंटी फोर आवर्स ही था, मेरे पास भी ट्वेंटी फोर आवर्स ही था, मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था, लेकिन मैंने अपना फ्री टाइम को भी ऐसा यूटिलाइज किया कि मेरे पास फन भी हो रहा है। अगर मैं खाना देख रहा हूँ तो कुछ वीडियो लेक्चर्स चला दिया हूँ, रिवीजन हो रहा है, वो अपना बोल रहा है, मैं पढ़ खा रहा हूँ और मैं सुन रहा हूँ, ऐसा भी होता है फ्री टाइम। तो इसीलिए आप लोगों को करना पड़ेगा ये सब फ्री टाइम का। फिर आता है आपका सेल्फ स्टडी। देखो यार जितना भी आप पढ़ाई कर लो, two hours of self study आपका हाथ में होना चाहिए, तभी आप पढ़ाई कर पाएंगे। फिर आता है यूट्यूब। अब देखो यार यूट्यूब में आपको बेस्ट टीचर्स, coaching सेंटर्स कहाँ पे है, कौन बेस्ट पढ़ाता है जो फ्री लेक्चर देता है, मैराथन लेक्चर्स देता है, फ्री आपको रिवीजन लेक्चर्स देता है, कॉन्सेप्ट पढ़ाता है, ये आपको ऊपर डिपेंड करता है। इसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जो आपको हेल्प कर देगा, ताकि आप लोगों का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा जल्दी से रिवाइज हो जाए और उसके बाद आप लोग पढ़ सकते हैं। और रिविजन लेक्चर जैसे मैंने लिखा था, तो बस आ, इस तरीक़ा से मैंने अपना पढ़ाई किया है, इस तरीक़ा से आप लोग भी कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करो। और कोई भी डाउट है, बहुत सारी वीडियोस आने वाली है, तो चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले, तब तक के लिए बाय।